नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारी इस श्रृंखला में। हम आत्मलोक के हर एक लोक आखिर किस तरीके से है इसके बारे में जानकारी ले रहे हैं। आज का जो हमारा लोक है दोस्तों, वो तीसरे लोक के बारे में इस वीडियो में हम जानकारी लेंगे। तो आखिर जो तीसरा लोक है वो किस तरीके से होता है। हमने पहले दो लोक की बात जिस तरीके से की थी दोस्तों, उसमें हमने ये बात की थी कि दो लोक में दो चीज़ें, एक तो मतलब कॉमन जैसी है, एक तो वहाँ पर पूरी तरीके से अंधेरा है और दूसरा उन दो लोकों में मतलब जो आत्माएँ वहाँ पर रहती है उनके जो शरीर है वो पूरी तरीके से पूरे नहीं होते, वो आधे अधूरे होते हैं। वहाँ पे उनको एक दूसरे एक जगह से दूसरी जगह पे जाने के लिए रेंग कर जाना पड़ता है, वो चल भी नहीं सकते, इतनी भी ऊर्जा उनमें शेष नहीं होती। लेकिन तीसरे लोक के बारे में यह थोड़ी सी अलग बात है। यहाँ पर तीसरे लोक की जो आत्माएं दोस्ती होती है उनके शरीर तो पूरे तरीके से होते हैं, मतलब पूरे होते हैं उनके शरीर, लेकिन ये चौथे या फिर पांचवें लोक जैसे एकदम जो अच्छी आत्माएं जहाँ पर रहती है पाँचवें छठे और सातवें लोक में, उस तरीके से इनके शरीर नहीं होते। पहले दो लोकों के मुकाबले इनके जो शरीर होंगे वो थोड़े से हल्के होंगे, थोड़े से ज़्यादा नहीं। लेकिन यहाँ की जो आत्माएं होती है उनके शरीर भी पूरे होते हैं, लेकिन यहाँ की जो आत्माएं है दोस्तों उनके जो शरीर है या फिर उनका जो दिखना है वो जैसे बूढ़े जैसे इंसान होते हैं उस तरीके से यहाँ पर हमें वृद्ध मतलब आत्माएं दिखाई देंगी। जो आत्मा का असल रूप है वो एक जवान या फिर एक मिडल एज में जिस तरीके से इंसान दिखता है उस तरीके से दिखती है। ज़्यादातर आत्माएं ज़्यादातर जवान ही दिखती है, लेकिन यहाँ की जो आत्माएं होती है वो अपने आप में बहुत ही ज़्यादा मतलब उनका विकास अब तक हुआ नहीं है। और दूसरी बात, उन्होंने कुछ जीवन में बुरा किया है, इसलिए उनके जो शरीर है वो कहीं ना कहीं हमें बूढ़े नज़र आएंगे, थके हुए थोड़े से नज़र आएंगे और इस मतलब ऐसे जगह पे उनको रहना पड़ता है। और आखिर जो तीसरा लोक है वो किस तरीके से होगा, यहाँ पर पूरी तरीके से अंधेरा तो नहीं है, लेकिन यहाँ पर अगर देखा जाए तो पूरी तरीके से उजाला भी नहीं है। यहाँ की जो दुनिया है दोस्तों वो कुछ इस तरीके से होती है जैसे ग्रे वर्ल्ड, जैसे पूरी तरीके से फॉग से भरा, मतलब कोहराम से भरा, मतलब जिस तरीके से एक धूमिल ऐसा वातावरण वहाँ पर हमें दिख सकता है। यहाँ की जो आत्माएँ होती है वो भी समुदाय में ही रहती है और यहाँ पर रहने वाली सारी आत्माएँ ज़्यादातर बुरी ही होती है, जिन्होंने पृथ्वी पर आकर कुछ बुरा कर्म किया है। तो ऐसी भी जो आत्माएं होती है वो अकेली वहाँ पर नहीं रहती, समुदाय के ही साथ रहती है। लेकिन यहाँ की जो आत्माएं होती है, जैसे हम दूसरे लोक के हमने बात की थी, वहाँ की जो आत्माएं होती है वो एक दूसरे के साथ हमेशा झगड़ती रहेंगी, हमेशा दूसरे को दोष देती रहेंगी। तो यहाँ के तीसरी लोक की जो आत्माएं होंगी वो भी दोस्तों सेम वैसे ही होंगी, वो समुदाय के साथ रहेंगी लेकिन हमेशा एक दूसरे के मतलब दोष देने की कोशिश करेंगी, हमेशा एक दूसरे को फंसाएगी। पृथ्वी पर जैसे चार पैसे के लिए कभी कभी इंसान दूसरे को फंसाने की कोशिश करता है, तो तीसरे लोक की जो आत्माएं होंगी वो सेम वैसे ही मतलब एक दूसरे को फंसाने की कोशिश करेंगी। और हमेशा ये जो आत्माएं होती है वो सिर्फ और सिर्फ हमेशा स्वार्थी होती है दोस्तों, मतलब हमेशा खुद के बारे में सोचना, जैसे और लोगों की जो बात होती है, जैसे ऊपर के जो लोग हैं वहाँ पर खुद के बारे में सोचने से पहले आत्मा दूसरे के बारे में सोचेगी, लेकिन यहाँ पर ऐसा ज़रा भी नहीं होता। यहाँ की जो आत्माएँ होती है वो हमेशा खुद के बारे में सोचेंगी। और ये जो लोग है कहीं ना कहीं थोड़ा सा दूसरे लोग से थोड़ा सा अच्छा है, तो थोड़ा सा मतलब वो अपने आप को संभाल सकती है। लेकिन ऐसी जो आत्माएँ होती है वो हमेशा मतलब खुद के बारे में ही सोचेंगे और हमेशा दूसरे का बुरा करने में उनको कुछ लगता ही नहीं है। यहाँ की आत्माएँ अगर मतलब यहाँ से छूटना चाहे, जैसे ये भी लोग इतना अच्छा नहीं है तो यहाँ की आत्माएँ यहाँ पर खुश तो रहेंगी नहीं, तो उनको भी यहाँ से आगे जाना होता है, तो वो किस तरीके से जाएंगी, तो इनको सर्वशक्तिमान ईश्वर को प्रार्थना करनी पड़ती है, जैसे पहले दो लोक में करनी पड़ती है। और उसके बाद उन आत्माओं को आने के बाद वो यहाँ पर उन आत्माओं को कहेंगे कि आप इस तरीके से मतलब इन सारी चीज़ों से छूट सकते हो और एक लोक ऊपर आ सकते हो। तो इनसे आत्माओं को ज़्यादातर पृथ्वी पर बुरे ही माहौल में जन्म लेना पड़ेगा। ऐसी जो आत्माएं होती है उनके हो सकता है कि सामने बहुत ही ज़्यादा जिम्मेदारी आ जाए। हमने बात की थी पहले दो लोकों में कि उनको बहुत ही बुरे जन्म, जैसे बहुत ही बुरे मतलब कंडीशन में जन्म लेना पड़ेगा। लेकिन चौ तीसरे लोक की अगर हम बात करें तो बहुत ही ज़्यादा बुरा जन्म उनके सामने आएगा ऐसा नहीं हो सकता है कि अच्छे खासे एक अमीर परिवार में भी उनका जन्म हो, लेकिन इनको बहुत ही ज़्यादा इनकी परीक्षा ली जाएगी उस जीवन में, जैसे ये सुधरते हैं कि नहीं सुधरते, अगर इनको ज़्यादा पैसा दिया जाए तो वो किस तरीके से इसका इस्तेमाल करेंगे। और बाद में ये भी देखा जाएगा कि इनके सामने बहुत ही ज़्यादा जिम्मेदारी आई, मतलब संघर्ष इनके जीवन में बहुत ही ज़्यादा हो सकता है। कैसा भी अमीर खानदान में भी उनका जन्म हो, लेकिन संघर्ष से ये छूट नहीं सकते, क्योंकि इनको तीसरे लोक से चौथे लोक में आना है। और इस तरीके से अगर मतलब वो तीन चार जन्मों में या फिर कुछ जन्मों में बहुत ही अच्छे से कर्म करेंगे तो हो सकता है कि ये बहुत ही आगे मतलब अच्छे से चले जाए चौथे लोक में, और उसके बाद बहुत ज़्यादा दुख इनके सामने ना आए या फिर बहुत ही बुरी कंडीशन में इनको आत्मलोक में ना रहना पड़े, तो हो सकता है ये। लेकिन सारी आत्मा इस तरीके से कर सकती है ऐसा नहीं होता। लेकिन तीसरे लोक की ये भी खासियत है दोस्तों कि जैसे हमने पहले भी बात की थी कि जो आत्मा की शुरुआत है वो चौथे लोक में होती है, और ऐसी जो आत्माएं होती है वो पृथ्वी पर जब जन्म लेती है तब ये सारी दुनिया उनके लिए नहीं होती है। तो ऐसी जो आत्माएं होती है वो बहुत बार दोस्तों काम, क्रोध और लोभ में फंस जाती है, और उनके हाथों से कुछ बुरा हुआ तो वो चौथे लोक में नहीं रह पाती, उनका हाथों से थोड़ा सा बुरा हुआ तो वो निचले स्तर पर आ जाएंगी। तो ऐसी जो आत्माएं होती है वो क्या होती है कि वो ठीक ठाक है, मतलब एकदम बुरी आत्मा हम उसको नहीं कह सकते, बस वो मतलब भावना में या फिर लोभ में थोड़ी सी वो बहती चली गई, पाप में वो थोड़ी सी बहती चली गई, हम उनको एकदम बुरी आत्मा नहीं कह सकते। तो ऐसी जो आत्माएं होती है वो यहाँ पर मतलब अगर तीसरे लोक में आए तो वो मतलब ऐसे जीवन का चयन कर सकते हैं जहाँ पर वो अच्छा है, मतलब एक इंसान बन के, एक अच्छी आत्मा बन के अपना विकास कर सके। तो हम ये नहीं कह सकते कि इस मतलब जो पहले जो दो लोक है वहाँ की जो आत्मा है वो बहुत ही ज़्यादा महापाप करके ही वहाँ पर आती है, लेकिन तीसरे लोक की आत्माएं बहुत बार मतलब ये भी देखा है जैसे राह भटकती हुई, मतलब राह थोड़ी सी भटकी हुई है, वो जो अपने आप पर मतलब कंट्रोल नहीं कर सकी, इसलिए उनको ऐसी परिस्थिति का सामना करना पड़े। तो ऐसी बहुत सारी बातें देखी गई है, इसलिए यहाँ की आत्माओं को हम बहुत ही ज़्यादा बुरा नहीं कह सकेंगे। लेकिन ये जो लोक है वो बहुत ही ज़्यादा बुरा है, कहीं ना कहीं इसको नरक ही कहा जाएगा, इसको हम नरक से अच्छा तो नहीं कह सकते, ये नरक ही है, लेकिन ये इतना भी बुरा नहीं है जैसे पहले दो लोक है। इसलिए जितना हो सके हम पृथ्वी पर दोस्तों कभी कभी हम छोटे छोटे पाप करते हैं जिसका हमें पता नहीं चलता, कुछ लोग ऐसे हैं जो मुखौटा पहन के ज़िंदगी जीते हैं, नकाब पहन के मैं अच्छा हूँ, मैं अच्छा हूँ, दुनिया को दिखाएंगे मैं अच्छा हूँ, लेकिन इनकी करतूत अगर हम देखें पिछले मतलब उनके जीवन में उन्होंने छोटी छोटी क्या की है जो उनको खुद को ही ज़्यादातर पता होती है, तो वो बहुत ही बार मतलब नरक में जा सकते हैं तीसरे लोक में। मतलब क्या है कि ऐसे जो आत्माएं हैं वो खून बिन तो इतना बड़ा तो पाप नहीं किया होता है उन्होंने, लेकिन फिर भी खुद के बारे में सोचना, खुद के बारे में बड़ाई चढ़ाई बात करना, हमेशा झूठ बोलते रहना। कुछ लोग आपने भी देखा होगा कि ज़रा सा कुछ करेंगे और बड़ा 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 चढ़ा कर दिखाते बैठेंगे कि मैंने ये किया था वो किया था, और इनके लिए कुछ करे तो वो उनका नाम भी नहीं लेंगे। मतलब ऐसी जो आत्माएं होती है वो थोड़े थोड़े पाप जमा करके उनका मतलब कहीं ना कहीं वो चौथे लोक से उनको बाद में नीचे आ सकता आना पड़ सकता है। तो इसलिए ऐसी जो आत्माएं होती है वो बहुत ज़्यादा मतलब उनको संघर्ष करके बाद में फिर से एक लोग ऊपर जाना पड़ता है। और ख़ुद बड़ी बड़ी आत्माओं ने जो एक बात कही थी जो हम सबके लिए महत्वपूर्ण है दोस्तों, इंसान ज़रा सा कुछ पाप करे या फिर उसके हाथों से कुछ बुरा हुआ तो वो चौथे या फिर पाँचवें लोक से तुरंत नीचे आ सकता है, लेकिन नीचे से ऊपर जाने के लिए उसको बहुत बार दोस्तों बहुत सारे जन्म लेने पड़ सकते हैं। जैसे पृथ्वी पर भी इंसान को अगर बिगड़ना है तो वो दो मिनट में बिगड़ सकता है, लेकिन अपने आप को सुधारना, अपने आप में विकास करना, इसके लिए उसको बहुत ज़्यादा कोशिश करनी पड़ती है। तो ऐसे ही आत्माओं के साथ भी होता है। इसलिए जितना हो सके हमें अपने जीवन में ऐसा कुछ भी नहीं करना दोस्तों जिस वजह से हमारा वक्त बर्बाद हो, हमें बहुत ज़्यादा मतलब हमारे सामने दुख आए। सिर्फ हमारे सामने नहीं बल्कि जैसे पृथ्वी पर हम कुछ बुरा करते हैं तो उसका सिर्फ खामियाजा हमें नहीं भुगतना पड़ता, हमारे परिवार वालों को भी भुगतना पड़ता है। तो ऐसा हम कुछ भी ना करें दोस्तों जिससे हमारे परिवार वालों को भी दुख मिले और हमें भी दुख मिले और हमें ऐसे मतलब बुरी जगह पर रहना पड़े। इसलिए तीसरे लोक की जो आत्माएं हैं वो हमेशा अपने आप पर मतलब विकास करने की कोशिश करेगी, मैं अच्छा कुछ करने की कोशिश करूँ जिससे मैं इस नरक से छूट जाऊँ। तो इस तरीके से हमेशा वो प्रयास करती रहती है दोस्तों। और उसके बाद अगर वो बहुत ही अच्छे से कोशिश करे और बहुत ही अच्छे से कर्म करे तो वो बहुत ही आगे के स्तर पर चौथे लोक में जा सकती है। तो इसके अगले भाग में, इसके अगले वीडियो में, इस श्रृंखला के हम चौथे मतलब लोक के बारे में जानेंगे कि आखिर वो किस तरीके से लोक है। और उसकी सबसे बड़ी खासियत यह है दोस्तों कि वहाँ पर आत्माओं की शुरुआत होती है, तो वो आखिर दुनिया किस तरीके से होती है वो मतलब जानने के लिए हम आप ज़रूर मतलब चौथे लोक की वीडियो ज़रूर देखें दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में किसी नए विषय को लेकर मिलेंगे, तब तक आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें पाँच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।